नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल autism & Mom पर। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि मेरे दो बच्चे हैं, सात्विक और श्लोक। सात्विक पाँच साल का है और उसे autism है और पिछले एक साल से मैं उसके घर पर ही थेरेपी कर रही हूँ और मुझे काफ़ी फ़ायदा भी मिल रहा है। तो उन्हीं फ़ायदे की वीडियोस बना बना करके आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों को भी फ़ायदा मिल सके। उन वीडियोज़ से आप घर में अगर अपने बच्चे की थेरेपी करना चाह रहे हैं तो थेरेपी कर सकें। ठीक है जी। तो आशा करती हूँ कि आप लोग तो घर पर भी करते होंगे। मुझे यही उम्मीद लगती है, आपके comments देख के मुझे ऐसा लगता है, इतने सारे क्वेश्चंस पूछते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप घर पर भी अपने बच्चे की प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है। तो आज का आज का क्या कम टॉपिक है, आज का टॉपिक है क्वेश्चन एंड आंसर पर। बहुत टाइम हो गया है क्वेश्चन एंड आंसर के मैंने अभी जवाब नहीं दिए हैं, तो आज बहुत टाइम बाद मैं देने जा रही हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बहुत टाइम हो गया है, दो महीने हो गए हैं, दो महीने से मैंने जवाब नहीं दिया है। मुझे टाइम भी नहीं मिल पाता है। अभी थोड़ा आजकल इधर उधर ही रह गए थे, कभी यहाँ जाना कभी उधर जाना, तो इस वजह से भी मैं नहीं दे पाई थी। तो स्टार्ट करते हैं आज। तो सबसे पहले आते हैं हम लोग आज विधि, विधि वन ज़ीरो करके है। वो बोलते हैं, ma'am please tell me how to work on advance level of language and tenses, also what is cognitive behaviour therapy. Ma'am मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं ये बताऊंगी कि एडवांस लेवल ऑफ लैंग्वेजेस पर कैसे आप काम कर सकते हैं। और बात रही कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी की, इसकी भी मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगी जिसमें पूरा सीबीटी के बारे में बताऊंगी। अगर आप जो भी जानना चाहेगा वो देख सकते हैं। मतलब हमारी जो सोच है ना, सोच के द्वारा हमारे बिहेवियर पर जो भी असर होता है वही होता है कॉग्निटिव बिहेवियर, है ना। और फिर उसकी जो थेरेपीज़ क्या-क्या दे सकते हैं हम लोग एक ऑटिस्टिक बच्चे को, तो उसके बारे में भी मैं उस पूरी वीडियो में वो डिटेल में बताऊंगी। तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा जब भी मैं वो वीडियो बनाऊंगी। ठीक है जी। अगला है आ, जया रॉय जी का, वो बोलते हैं आ, पर कन्वर्सेशन कैसे सिखाएं। अच्छा, उन्होंने उस वीडियो पे आ, मैंने आ, इन्होंने comment किया है जिसमें मैंने ये बताया हुआ है कि आ, सेंटेंस बोलना कैसे सिखाएं। तो उनका ये comment है कि पर कन्वर्सेशन कैसे सिखाएं, डेली बातचीत, मेरा बेटा इमेजिन फ़ोटो बुक टॉयज़ देखकर सब कुछ बोल देता है। आप बताओ रोज़ की चीज़ें, पानी पीना है वो कैसे सिखाएं, भूख लगी है, बाथरूम जाना है, जैसे डेली बातें पर जो सारा दिन हम करते हैं वो autism के बच्चे डेली कन्वर्सेशन नहीं करते, उसमें वीडियो बनाएं। आ, वीडियो मैं उस पर अब एक पूरा बनाऊंगी कि जैसे अगर, अगर आप, आपके बच्चे को पूरा सेंटेंस बोलना आ गया है, अब वो डेली उसमें कैसे सिखाना है। अभी शॉर्ट में मैं आपको ये बता देती हूँ कि आपको करना क्या है, कि ये मैं पहले की वीडियोस में भी बता चुकी हूँ। आपको करना क्या है कि अगर आ, उसे जिस चीज़ की इच्छा है, जैसे अगर पानी उसे पीना है तो आपको गिलास रखिए, गिलास में पानी रखा हुआ है, ट्रांसपेरेंट गिलास ले लीजिएगा, उसे रखो और उसे दिख रहा है, दिख तो रहा ही है, उसे दिखा के उसे वहाँ पर रखो और उसे बुलवाओ, पानी पीना है। अगर उसे प्यास नहीं भी लग रही है, उसे बोलना नहीं आता है, अगर उसे प्यास लग भी रही है, उसे बोलना नहीं आता है, उसे मांगना नहीं आता है, तो आप बीच बीच में ऐसी प्रैक्टिस कराते रहिए, चाहे उसे प्यास लगे चाहे ना लगे। ग्लास रख दीजिए उसके सामने पर और बोलिए पानी पीना है, वो बोलेगा पानी पीना है, तो उसे तुरंत मुंह में लगा दीजिए पानी पिलाने के लिए। फिर और दूर रखिए और उसे बुलवाइए पानी पीना है, तो वो बोलेगा पानी पीना है, तो उसे तुरंत पानी पिला दीजिए। तो उसे हाँ पता चलेगा कि हाँ ये सेंटेंस बोलने पर मुझे ये पानी मिल रहा है, है ना। आप इसे रोज़ प्रैक्टिस कराइए। रोज़ प्रैक्टिस कराने के मतलब ये नहीं कि हफ्ते भर आपने कराया और फिर आप ये उम्मीद करेंगे कि आपका बच्चा बोलने लग जाए, नहीं, ऐसा नहीं है। आपको कम से कम तीन चार महीने आपको प्रैक्टिस करानी पड़ेगी, तब आपका बच्चा कुछ बोल पाएगा। और ये नहीं कि एक ही चीज़ के लिए आप करा रहे हैं, तीन चार चीज़ें आप एक साथ करा सकते हैं। आप एक बार में एक गिलास वाली प्रैक्टिस करा दीजिए पानी पीने की, एक बार दूध वाली करा दीजिए। अगर आपका बच्चा बॉटल से दूध पीता है तो बॉटल रख करके दिखाइए उसे कि दूध पीना है, खाना खाना है, रोटी चाहिए, है ना। ऐसे मतलब छोटे छोटे वर्ड्स की आप प्रैक्टिस कराइए जिससे कि और उसे तुरंत मिल जाए वो, है ना। रोटी चाहिए और आपने उसे रोटी मुंह में डाल दी, जो भी उसे पसंद है, चिप्स चाहिए, चिप्स अगर पसंद है, चॉकलेट अगर उसे पसंद है, जो भी आप खिलाते हैं उसे और उसे आपको पता है कि ये पसंद है उसे, बादाम पसंद है, काजू पसंद है, काजू चाहिए तो तुरंत उसके मुंह में काजू डाल दीजिए। तो उसे ये लगेगा कि हाँ ये बोलने पर मुझे ये चीज़ मिल रही है। बहुत सारे का बम्बार्डमेंट मत कर दीजिएगा, तीन चार चीज़ें आप सेलेक्ट कर दीजिए, मुझे ये ये सिखाना है उसे, और उसे सिखाइए और आपका बेटा सीखने लग जाएगा। ठीक है जी। अगला है बिटन मौर्य, बिटन मौर्य करके है नाम, वो बोलते हैं thanks a lot ma'am, आप फैमिली को महादेव हमेशा खुश रखे, thank you so much ma'am. अगला है दीपांशी सिंह का, आ, उन्होंने भी अच्छा सा comment किया है, thank you so much. अगला है आ, सुचिता द्विवेदी जी का, वो बोलते हैं मैम मेरा बेटा फोर ईयर का हो गया है और पॉटी पॉट पे बैठ के सुसु तो कर लेता है, पॉटी नहीं करना चाहता। मैम वो प्रैक्टिस करानी पड़ेगी। ऐसा होता है ना कि कभी-कभी बच्चे को प्रेशर बनता है और बच्चे बैठना नहीं चाहते हैं और खड़े-खड़े करना चाहते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है। और कभी-कभी ये होता है कि बच्चे को कंफर्टेबल नहीं होता है, अगर आपने उसे सिंपल बैठा करके सिखाया है, मतलब जिस पोजीशन में वो करता है पॉटी उस पोजीशन में ही करना चाहता है, वो हटना नहीं चाहता है। क्योंकि ये एक क्या होता है, एक रिपीटेटिव बिहेवियर भी है, है ना। जो चीज़ बच्चा रोज़ कर रहा है पॉटी, वो जिस तरीके से कर रहा है उस तरीके से करना चाहता है। आप क्या कर सकते हैं, आप अगर किसी और तरीके से कर रहा है वो पॉटी, आप उसे पॉट में सिखाएंगे, फिर उसे सीट पर बैठना सिखाएंगे। तो अभी पॉट को आप किनारे रख दीजिए, एक बच्चों की सीट आती है, है ना, जो जो बड़ी सीट है, बच्चों बड़ों वाली जो सीट होती है उसमें फिट हो जाती है, आप उसमें बैठ के सिखाइए, है ना। जब उसका एक्सट्रीम लेवल का लेवल का जो प्रेशर बनता है ना, उसका पैंट खोल लीजिए आप, है ना, और प्रेशर बनता है और जिस तरीके से वो कर रहा है, और तुरंत उसे बैठा लीजिए वहाँ पर आ, सीट पर। निकलेगी, जब एक्सट्रीम लेवल का जब प्रेशर बन चुका है तो वो पॉटी निकलेगी ही निकलेगी। तो उसे पता चलेगा कि यहाँ पर बैठ के भी करता है। पहले दिन नहीं करेगा, दूसरे दिन नहीं करेगा, तीसरे दस दिन तक नहीं करेगा, बीस दिन भी हो सकता है कि ना करे, लेकिन इक्कीसवें दिन अगले महीने वो करना स्टार्ट कर देगा। तो आपको क्या करना है, वो आपको चाहे बाल नोचे चाहे कुछ भी करे, आपको उठा करके उसे बैठा देना है जब एक्सट्रीम लेवल का उसका प्रेशर बन रहा है तब, ठीक है। फिर और, और आपको बैठाते टाइम क्या बोलना है, जैसे उसके एक्सट्रीम लेवल का उसका प्रेशर बन रहा है और उसको आप उसे गोद में ले जा करके उसे बैठाइए और बोल, बोलते रहिए, पॉटी आई है, पॉटी आ रही है, पॉटी आ रही है, पॉटी आ रही है, ताकि हाँ उसे ये लगे कि हाँ ये बोलते हैं, जब भी पॉटी आती है तो ये बोलते हैं पॉटी आ रही है, है ना, ये भी बोलते रहिए, ठीक है जी। अगला है आ, प्रियांश प्रिया जी का, वो बोलते हैं ओम ओम का उच्चारण भी बेस्ट है, my son started after six month practising which is really helpful. जी हाँ बिल्कुल, आ, मैंने आपको ये बताया था कि आप आ, आ ये बोल सकते हैं। ये, ये क्या होता है कि हमारी जो सेंटेंस मेकिंग है, बड़े बड़े जो सेंटेंस हम बोल सकते हैं ना एक सांस रोक करके, और तो उच्चारण हम ले सकते हैं। आप चाहे ओम का उच्चारण लें, चाहे ये जो वाउल्स हैं, मतलब वाउल्स कह रहे हैं, स्वर हैं जो अ आ ई ई उ ए, तो उसका भी उच्चारण आप ले सकते हैं। आप कोई भी चीज़ करवा सकते हैं, दोनों चीज़ हेल्पफुल हैं। अगला है मिसबा, मिसबास पैशन, तो उन्होंने हार्ट दे रखा है, तो थैंक यू सो मच. अगला है मॉम सन चैनल, वो बोलते हैं nice informative video, thank you so much ma'am. अगला फिर से है मॉम सन चैनल जी का, वो बोलते हैं ये जो शॉर्ट बुक है कौन सी कंपनी का है और लायन टाइगर कहाँ से लिया ऑनलाइन, लायन एलिफेंट और प्लास्टिक रबर, प्लीज़ आंसर में। ये मैंने ऑनलाइन मंगाया है, जो जो मेरी छोटी बुक है ना जिसमें एक पेज में एक ही इमेज है, ये मैंने ऑनलाइन ली थी। ऑनलाइन अगर आप ये ये डालोगे कि माई फर्स्ट लाइब्रेरी बुक, तो आपको मिल जाएंगी ये सारी बुक्स, ठीक है। अगला है मॉम सन, फिर से उन्हीं का है, उन बोलते हैं ये कौन सा टॉय है। अच्छा ये है रबड़ वाला टॉय ना, जैसे पॉप पॉप वाला नहीं होता है, एक रबड़ जैसा कोई भी टॉय होता है, किसी भी शेप का होता है, चाहे सर्कल हो चाहे स्क्वायर हो या फिर किसी घोड़े की शेप का हो, तो उसमें क्या करना पड़ता है, सर्कल सर्कल से पॉप जैसे बने हुए होते हैं, उसे प्रेस करना पड़ता है, ऐसे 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 प्रेस करना पड़ता है, है ना। तो वो रबड़ का होता है, अलग अलग कलर होते हैं उसमें। अगर आप उसमें लाइट डालेंगे तो वो उसी कलर का इफ़ेक्ट देगा। तो वो वही वाला वो टॉय है जो भी मैं इस वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, है ना।
अगला फिर से आप ही का है, बोलता है Shlok such a cute boy, thank you so much ma'am. अगला है फाइनेंस विथ मेघा, वो बोलते हैं मेरा बेबी मेरे पीछे पाँच छः वर्ड के सेंटेंस बोल लेता है लेकिन मेरे पीछे है, अपने आप से नहीं, उसका कुछ बताएं। अगर आपके पीछे अगर आपका बच्चा बोल ले रहा है तो वो बोलने लगेगा, है ना, बोलने लगेगा। आप ये थोड़ा पेशेंस रखिए, अगर आपका बच्चा आपके पीछे बोल ले रहा है तो वो खुद से भी बोलने लगेगा, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और इस comment को शायद दो मंथ हो चुके हैं, शायद आ, अभी मैं आप comment कर रही हूँ, शायद क्या पता आपका बेटा अभी बोलने भी लग गया हो, है ना, क्योंकि दो मंथ बहुत होते हैं। अगर आपका बच्चा आपको कॉपी कर रहा है, खुद से नहीं बोल रहा है, तो आप उसको प्रैक्टिस कराइए, है ना, प्रैक्टिस कराइए। पानी पीना है, है ना, पानी पीना है, जैसा भी मैंने बताया था, ग्लास रखिए, उससे बुलवाइए, पानी पीना है तो उसे पानी पिलाइए, है ना। और फिर धीरे धीरे यही बुलवाते रहिए, ग्लास भी दिखाते रहिए और बुलवाते भी रहिए, ग्लास दिखाते रहिए, बुलवाते रहिए। फिर आप क्या करेंगे, पानी पी, है ना, एक आ, उसे फोर्स करेंगे बोलने के लिए, पानी पी है ना, ताकि वो बोलेगा पानी पीना है, पूरा सेंटेंस कंप्लीट करेगा। फिर धीरे धीरे पानी, फिर वो सेंटेंस कंप्लीट करेगा, पानी पीना है, तो ऐसे ही बोलेगा ऐसे। और ग्लास दिखाते रहिए ना, ग्लास, क्योंकि उसे पता है कि ये देखने में ये सेंटेंस बोलना है, पानी पीना है, तो आप उसे ग्लास दिखाइए और इसे बोलिए पा पा, तो वो बोलेगा पानी पीना है, है ना। इस तरीके से वो खुद से बोलना स्टार्ट करेगा, इस तरीके से आप फोर्स कर सकते हैं, ठीक है। अगला है आपके छोटे बेटे का क्या एज है? मेरे छोटे बेटे का एज वो चार साल का हो चुका है, वो, वो जाएगा मतलब अगले महीने। अगला है जे एन एम फैमिली, वो बोलते हैं thank you ma'am, आप इतनी अच्छी तरीके से समझा देते हैं, एकदम easy process, thank you so much ma'am. अगला है रेनू मौर्य जी का, वो बोलते हैं मैम अगर मेंटल एज क्रॉनिकल एज से कम है तो उसके लिए कौन सी ऑक्यूपेशनल थेरेपी होती है, प्लीज़ मेक अ वीडियो। और क्या बच्चे की एज आगे चलकर मेंटल एज उसकी ओरिजिनल एज के बराबर होती है या नहीं? ये मैम डिपेंड करता है आपके बच्चे को कौन से लेवल का autism है। और अगर जो छोटे-छोटे लेवल के जो autism है, जैसे हाई फंक्शनिंग हो गया, माइल्ड हो गया और मॉडरेट हो गया, ये बोल सकते हैं कि हाँ कि आपके बच्चे का जो रियल एज है और जो आपकी जो बच्चे की जो एज है वो आप अपनी खुद की एज से कम है, तो वो आगे चलकर मिल जाएगी, है ना। लेकिन सीवियर में मैं ऐसा नहीं कह सकती क्योंकि उसमें काफ़ी चीज़ें अलग चीज़ें होती हैं, तो उसे काफ़ी टाइम लग जाता है। और डिपेंड करता है ये सब चीज़ आपकी मेहनत पर कि आप अपने बच्चे पर कितनी मेहनत करती हैं। उसके लिए कौन सी ऑक्यूपेशन थेरेपी है, दिमाग से रिलेटेड ब्रेन जिम एक्सरसाइजेज़ हैं, तो वो मैं आपको बताऊंगी कौन कौन सी आई ट्रैकिंग वीडियोस होती हैं और कौन सी फोकस वाली वीडियोस होती हैं, वो सब मैं आपको वीडियो एक अच्छी सी एक वीडियो बना करके आप लोगों को आप लोगों के साथ शेयर करूँगी।
अगला है नीतू, नीरू नीरू गुर्जर जी का, वो बोलते हैं very nice video ma'am, thank you so much. अगला है फिर से नीरू नीरू गुर्जर जी का, वो बोलते हैं thank you so much ma'am, thank you so much. अगला फिर से आप ही का है, बोलते हैं हेलो मैम प्लीज़ आपने अपने बेटे को हिंदी पढ़ना कैसे सिखाया, प्लीज़ बताइए, इस पर एक डिटेल वीडियो बनाइए। हाँ, मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बनाऊंगी। अभी मैं अभी राइटिंग पर या फिर स्टडी पर मैं नहीं आई हूँ, मैं आऊँगी उस पर कि मैंने उसे कैसे सिखाया। अगला है अंश गो फोर एक्स करके हैं, वो बोलते हैं आपकी वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है मैम, हमारे बेटे को भी autism है लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहाँ से, पहले कौन सी थेरेपी दें। मैम ये आसान सा है, इसमें कुछ नहीं सोचना है, आपको ये जॉइंट कॉम्प्रेशन आपको देना है, आपको जिम बॉल एक्सरसाइज करनी है और इसके अलावा आपको क्या करना है, आ, से, कौन से सेंसरी इश्यूज़ हैं वो पता करने हैं और उसकी थेरेपी करवानी है। ठीक है जी, ये तो आपको करनी है, आप यहाँ से शुरू कर दीजिए। ठीक है जी। अगला है सागरिका जी का, बोलते हैं मैम मेरी बेटी सिर्फ जंप करती है और बोलने में सिर्फ राइम्स की टोन कॉपी करती है, नॉन वर्बल है, मीनिंगफुल नहीं बोलती है लेकिन और, और कोई इशू नहीं है, उसको क्या टाइप का थेरेपी चाहिए? बिकॉज़ थेरेपिस्ट तो बोलते हैं कि उसको सभी आ, सब एक कराते हैं, आप क्या बोलती हैं अकॉर्डिंग टू योर एक्सपीरियंस? कि आपका, आपकी, आपकी बेटी नॉन वर्बल नहीं है, वर्बल नहीं है कह रहे हैं ना आप, तो आपको क्या करना है, मतलब स्पीच तो है उसकी, है ना, इसलिए तो वो टोन कॉपी कर रही है, टोन निकाल रही है, अलग अलग टाइप की टोन निकाल ले रही है ना, तो स्पीच है उसकी, बस वर्बल नहीं है। वर्बल के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उसको कॉपी करना सिखाना पड़ेगा, इमिटेशन सिखाना पड़ेगा। अब पहले जेस्चर, सॉरी पहले चीज़ें इमिटेशन करना सिखाइए, फिर जेस्चर इमिटेशन सिखाइए, फिर बोलना सिखवाइए, तो वो, वो खुद ही वो वर्बल हो जाएगी और मीनिंगफुल चीज़ें बोलना स्टार्ट कर देगी। मीनिंगफुल चीज़ें मतलब कि जो भी आप बोल रही हैं उसको कॉपी करेगी। फिर धीरे धीरे आप ये सिखा सकती हैं कि बच्चों को खुद से कैसे बोलना सिखाना है, है ना। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, तो आप इमिटेशन से स्टार्ट कीजिए। अगर आपको पता नहीं चल पा रहा है कि आप मैं क्या, क्या स्टार्ट करूं, तो आप इमिटेशन से स्टार्ट कीजिए। इमिटेशन सिखाइए पहले, चीज़ें इमिटेट करना, फिर जेस्चर इमिटेट करना और फिर वर्बली कोई भी चीज़ इमिटेट करना, तो आपकी बेटी इस तरीके से सीख जाएगी। ठीक है जी। अगला है अफरोज़ खान जी का, वो बोलते हैं ma'am I am your new subscriber ma'am, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग को कैसे बढ़ाएं? बच्चे की अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने की बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई है, आप वो देख सकते हैं। और अगर आप यहीं पर चाह रहे हैं तो आप ब्रेन जिम एक्सरसाइज आप उसे करा सकते हैं। और जो फोकस हो, जिस, जिस भी काम को लेकर के फोकस हो, जैसे गिलास में ऐसे ऐसे पानी डालना और जो ग्रेन्स हैं उसको चम्मच के से अलग अलग कटोरियों में डालना या फिर अलग अलग सारे ग्रेन्स मिला दीजिए, तीन चार टाइप के बड़े बड़े ग्रेन्स और उसे अलग अलग करना। तो इस तरीके से क्या होगा कि उसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। जैसे कोई दालें जैसे राजमा राजमा है इसको एक तरीके से रखना है और येलो दाल है उसको अलग तरीके से रखना है। तो इस तरीके से उसे आ, उसकी अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी, उसका फाइन मोटर भी बढ़ेगा, बहुत सारे काम हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप उसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ा सकते हैं। अगला है यस you matter करके है चैनल, वो बोलते हैं may God bless your kid Satvik, I hope he gets well soon completely. I also wish all the parents watching this video for their kids achieve many many success stories in their near future. God bless all. Thank you so much ma'am, इतना पॉजिटिव रिस्पॉन्स देने के लिए थैंक यू सो मच। अगला है वर्चुअल autism और क्लासिक autism. मेरे बेटे को क्लासिक autism ही है, पहले बहुत कम था, तो वर्चुअल autism मैं इसलिए भी बोलती हूँ क्योंकि मैंने उसे टीवी दिखाई थी अच्छे तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से उसे टीवी दिखाई थी, तो उससे थोड़ा और बढ़ गया है, और तो वैसे क्लासिक autism ही है उसे। अगला है मेरा बच्चा, अगला है वंदना कुमारी जी का, वो बोलती हैं आ, मेरा बच्चा कभी-कभी कान बंद करके अजीब अजीब आवाज़ें निकालता है और हमेशा आवाज़ निकालता रहता है, प्लीज़ सजेस्ट मी। मैम कान बंद करके आप खुद ही देख लीजिए, आप जैसे कान बंद करती हैं तो एक अलग सा वाइब्रेशन होता है अंदर, है ना, अलग सा वाइब्रेशन होता है। तो आपको ये खुद से करना है अपने हाथ से, मतलब आप अपने बच्चे के कान ऐसे कब पकड़ेंगी और छोड़ेंगी, ऐसे छोड़ेंगी, पकड़ेंगी और छोड़ेंगी, है ना। तो एक क्या होगा कि उससे जो कान की जो वो है प्रॉब्लम है वो दूर होगी, और जो हम्म करके आवाज़ें निकालता है ना, या फिर कोई भी अजीब आवाज़ें निकाल रहा है, तो उसको क्या है, इन दोनों में से कोई प्रॉब्लम है, या तो कान की प्रॉब्लम है या फिर मुंह की प्रॉब्लम है। क्यों कह रही हूँ मैं कान की प्रॉब्लम है, क्योंकि आवाज़ें निकाल के वो अपने कानों को सेटिस्फाइड कर रहा है, है ना। तो आप क्या कर सकते हैं, आप हेडफोन लगा करके उसको एक रिलैक्सिंग म्यूज़िक उसके कान में लगा सकते हैं। इससे क्या होता है कि बच्चे की नींद भी अच्छे से आती है, रिलैक्स होता है बच्चा, है ना। और दूसरी चीज़ उसके ओरल मोटर की भी एक्सरसाइज होती है, तो आप ओरल मोटर की एक्सरसाइज है इस तरीके से आप उसको आ, सारे जॉ में आप उसको थेरेपी कर सकते हैं उसकी। और इसके अलावा आप इलेक्ट्रिक जो ब्रश आता है उससे भी आप ब्रश करवा सकते हैं और मसाज दे सकते हैं, ठीक है जी। आप ये करिए और इससे फ़ायदा मिलेगा, तुरंत नहीं मिलेगा, टाइम लगेगा लेकिन मिलेगा। आप करते रहिए करते रहिए, मिलेगा ज़रूर, ठीक है। अगला है श्वेता श्रीवास्तव जी का, वो बोलते हैं अल्फ़ाबेट फोनिक्स कैसे सिखाएं, बच्चा खुद से बोले कुछ मैम कुछ बोले।
कुछ बोलूँ कुछ वो बोले, अच्छा मैम बोल, मैं बोलूँ कुछ और फिर वो बोले, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं, आपको इमिटेशन सिखाना है मैम। इमिटेशन आप, इमिटेशन अगर आप सिखाएंगे तो आप धीरे धीरे आप ये चीज़ें तो पढ़ने वाली चीज़ें हैं। जब बच्चा आपको इमिटेट करने लग जाएगा, कुछ चीज़ ए बी सी डी कुछ चीज़ बोलने लग गया, कुछ सीखने लग गया, तो फोनिक साउंड तो बहुत आसान है आपको सिखाना। ए का साउंड अ, बी का साउंड ब, है ना। तो आप एक्शन करके भी सिखा सकते हैं। ए ए ए ए, ए का साउंड ए ए ए ए ए, आंट का ना, आंट, ए ए ए ए, बी का साउंड ब ब, है ना। कुछ एक्शन करके आप दिखा सकते हैं। या फिर बै बैट, है ना। इस तरीके से आप एक्शन करके भी आप सिखा सकते हैं कि आप बच्चे को फोनिक्स अच्छे से आ जाए, है ना। इसकी एक वीडियो भी बनाऊंगी कि आप एक्शन से आप बच्चे का फोनिक साउंड कैसे सुधार सकते हैं, ठीक है। अगला है सैयदा सैयदा आफरीन जी का, वो बोलते हैं थैंक यू सो मच, मेरा सेम प्रॉब्लम है। थैंक यू, थैंक यू आपको थैंक यू बोलने के लिए। और uh, ये जो आप आपके बच्चे को अगर ये प्रॉब्लम है तो आप प्रैक्टिस कराइए। मेरा बेटा ठीक हो गया है, जिस भी आपने ये विजुअल स्टीमिंग वाले उसमें आपने प्रॉब्लम बताई है ना, विजुअल स्टीमिंग मेरे बच्चे की बिल्कुल ठीक हो गई है इन्हीं चीज़ों से, आप उसको प्रैक्टिस करवाइए। अगला है मैम मेरे बच्चे को autism है, प्लीज़ मैम आप अपने ए, अगला है मॉम सन चैनल का, वो बोलते हैं nice video, thank you so much. और अगला है मोहम्मद शाहनवाज़ का, वो बोलते हैं मेरा बेटा फोर पॉइंट सेवन ईयर का है, उसे गोद है, बिहेवियर प्रॉब्लम है, स्पीच डिले है, अब काफ़ी कुछ बोलता है, सब कज़न के नाम आते हैं और भी काफ़ी सिंगल वर्ड बोलता है, कुछ डबल वर्ड भी बोलता है, काफ़ी बातें भी अंडरस्टैंड भी करता है, आई कांटेक्ट भी है, लेकिन तंग बहुत करता है, किसी के घर नहीं जा सकते ऐसे वजह से आप बताएं कौन सी थेरेपी करें। ये तो थेरेपी अगर आप तंग बहुत करता है इसका मतलब वो हाइपर एक्टिव है, आप यही कहना चाह रहे हैं ना, किसी के घर नहीं ले जा सकते, इसका मतलब हाइपर एक्टिव है। हाइपर एक्टिविटी के लिए आपको ना एक तो शुगर आप कम कर दीजिए, शुगर वैसे तो मैं यही बोलूँगी कि किसी डाइटिशियन के पास जाइए और शुगर के बारे में आप पूछ सकते हैं। वैसे वाइट शुगर तो आप मत ही दीजिए, कम ही दीजिए। फ्रूट्स के ज़रिए आप उसे शुगर वो शुगर प्रोवाइड करा सकते हैं ना। शुगर आप कम कीजिए, आपको बहुत जल्दी फ़ायदा दिखेगा। और दूसरा, आप उसकी जिम बॉल एक्सरसाइज कराइए, उसकी जॉइंट कॉम्प्रेशन कराइए और उसको थकाने वाली एक्सरसाइज, उसके पीठ में एक भारी सा सामान लेकर के उसको चक्कर लगवाइए, है ना, तो वो थकेगा और उसकी हाइपर एक्टिविटी कम होगी, है ना। आप ये कर सकते हैं।
अगला है रमा देवी रमा देवी पेमबर्थी करके है कोई नाम, वो बोलते हैं आप बहुत अच्छे से बोल रहे हैं ma'am, thank you so much, thank you so much Rama ji. अगला है अंश जी का, वो बोलते हैं मैम हमारे बच्चे को autism है लेकिन उसे सिर्फ पुअर अंडरस्टैंडिंग है और टच सेंसरी का इशू है, हम कंफ्यूज हैं कि उसको कौन सी थेरेपी दें और कैसे, प्लीज़ आप कुछ गाइड कीजिए। मैम आप बोल रहे हैं कि आपके बच्चे को पुअर अंडरस्टैंडिंग है, मैम ये अच्छी बात है, है ना, किसी किसी बच्चे को तो अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है, लेकिन आपके बच्चे को एटलीस्ट पुअर अंडरस्टैंडिंग तो है, मतलब कुछ तो समझ रहा है ना, बहुत कम चीज़ें समझ रहा है या फिर गलत वे में समझ रहा है, लेकिन कुछ तो समझ रहा है, है ना। तो ये अच्छी चीज़ में आप लीजिए कि हाँ मेरा बच्चा एटलीस्ट कुछ तो समझ रहा है, है ना। तो उसकी अंडरस्टैंडिंग धीरे धीरे बढ़ाते रहिए। अंडरस्टैंडिंग वाली जो वीडियोज़ हैं ना, आप उन्हें देख सकते हैं, अपने बच्चे के अंडरस्टैंडिंग कैसे बढ़ा सकते हैं ना। तो ब्रेन जिम एक्सरसाइज आप करा सकते हैं, उससे आपके बच्चे की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। और आप कह रहे हैं कि आपके सेंसरी इश्यूज़ हैं, सेंसरी टच का सेंसरी इशू ना, टेक्टाइल सेंस जिसे बोलते हैं, तो उसकी भी मैंने एक वीडियो बनाई है। आप अलग अलग टेक्सचर के आप चीज़ें लीजिए और उसकी थेरेपी कराइए, है ना। एक तो ब्रश है, ब्रश से आप उसकी थेरेपी करा सकते हैं, बाकी अलग-अलग टेक्सचर के आप कपड़े लीजिए और उसको यहाँ हाथों में, यहाँ घुटनों से नीचे और पीठ में साइड साइड में आप उसको कराते रहिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका बच्चा जो है, आपके बच्चे की जो टचिंग वाली सेंसरी इशू है वो कम होगी, ठीक है। ये आपको फ़ायदा मिलेगा इससे। अगला है, तो आप ये सेंसरी इश्यूज़ अगर आप कर लेंगे तो आपका बेटा बेटी में थोड़ा इम्प्रूवमेंट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है जी। तो अभी तो मेरा बच्चों को लाइन लेके आने का टाइम हो गया है, मेरे बच्चे आते ही होंगे तो उनको अभी खाना वाना देना है, तो आ, और उसके मतलब बात नहीं कर पाऊँगी मैं क्योंकि फिर बच्चे हल्ला करते हैं ना, इस वजह से। तो अंश जी, तो आज मैं अंश जी पर ये आ, के comments पर ये ख़त्म कर रही हूँ ये वीडियो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, मैं जल्दी ही बनाऊंगी, आपके सारे आंसर देने की कोशिश करूंगी, जल्दी ही क्वेश्चन आंसर वाले वीडियोस मैं लेके आते रहूँगी जितने जल्दी जल्दी हो सके, ठीक है। तो आज की वीडियो मैं यही ख़त्म करती हूँ, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।